नमस्कार, SV ACADEMY की ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी बच्चों का स्वागत है। आज अपने कक्षा सात में अध्याय उष्मा साइंस में, जिसे अपने लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया था, आज इस वीडियो में अपने इस अध्याय के क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो सबसे पहले अपने स्टार्ट करते हैं एक नंबर क्वेश्चन, प्रयोगशाला तापमापी तथा डॉक्टरी थर्मामीटर के बीच समानताएँ तथा अंतर लिखिए। तो प्रयोगशाला तापमापी व थर्मा डॉक्टरी थर्मामीटर के बीच में क्या समानताएँ और अंतर है, इसे आपने नोट करना है। तो इसका आंसर लिखेंगे, प्रयोगशाला तापमापी व डॉक्टरी तापमापी में समानताएँ क्या होती है। तो सबसे पहले अपने समानताओं के बारे में पढ़ते हैं। दोनों का उपयोग ताप मापने के लिए करते हैं, यानी डॉक्टरी थर्मामीटर व जो प्रयोगशाला तापमापी है इसका उपयोग ताप मापने के लिए करते हैं। फिर दूसरी समानता क्या है, दोनों से तापमान को सेल्सियस की इकाई में ही मापते हैं। दोनों में क्या, सेल्सियस की इकाई में ही ताप को मापा जाता है। ये तो इसकी समानताएँ हैं दोनों। फिर इसके बाद में जो इसके बाद है, प्रयोगशाला तापमापी व डॉक्टरी तापमापी में अंतर क्या है, तो अपने अंतर के बारे में पढ़ते हैं। प्रयोगशाला तापमापी व डॉक्टरी तापमापी में अंतर। तो प्रयोगशाला तापमापी में सबसे पहले नोट करना है, इसका उपयोग प्रयोगशाला व अन्य कार्यों में किया जाता है। प्रयोगशाला तापमापी का क्या नोट करना है, इसका उपयोग अपने जो प्रयोगशालाओं या अन्य कार्यों में तापमापन के लिए किया जाता है। और इसका ताप परिसर कितना होता है, माइनस दस डिग्री सेल्सियस से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तक होता है। तो प्रयोगशाला तापमापी में आपने ये नोट करना है। इसके बाद में डॉक्टरी थर्मामीटर है, डॉक्टरी थर्मामीटर से किस प्रकार भिन्न है, तो इसमें अपने क्या नोट करेंगे, इसका उपयोग शरीर का ताप मापने के लिए किया जाता है। तो पहला अंतर उससे क्या हुआ प्रयोगशाला तापमापी से, कि इसका उपयोग शरीर का ताप मापने के लिए किया जाता है। इस पर 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक ताप परिसर अंकित होता है। तो दूसरी अं-, दूसरा अंतर क्या है, इसमें तो तापमान कितना था, माइनस दस डिग्री सेल्सियस से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस, लेकिन डॉक्टरी थर्मामीटर में कितना, 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक होता है। तो ये इसके फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है।
इसके बाद में जो आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि उष्मा चालक तथा उष्मारोधी प्रत्येक के दो दो उदाहरण दीजिए। तो इस सेकंड नंबर क्वेश्चन का क्या आंसर नोट करना है? उष्मा चालक एल्यूमिनियम है जो एक धातु है और आयरन है, आयरन भी क्या एक धातु है, ये दोनों उष्मा के चालक हैं। फिर अपने उष्मारोधी के दो उदाहरण लिखने हैं, तो प्लास्टिक भी क्या है, उष्मारोधी है, और लकड़ी ये भी उष्मारोधी है। तो ये दोनों उष्मारोधी पदार्थ हैं। अब ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड कंप्लीट हुआ। इसके बाद में आपका क्वेश्चन जो थर्ड है, थर्ड में क्या आपने रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे इस क्वेश्चन में अपने। तो सबसे पहले क्या नंबर है, कोई वस्तु कितनी गर्म है इसकी जानकारी किसके द्वारा प्राप्त की जाती है? तो इसमें नोट करना है तापमापी द्वारा प्राप्त की जाती है। फिर आगे ख नंबर क्वेश्चन है, उबलते हुए पानी का ताप किससे नहीं मापा जा सकता? तो इस रिक्त स्थान में क्या नोट करना है, डॉक्टरी तापमापी से नहीं मापा जा सकता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ताप को डिग्री रिक्त स्थान में मापते हैं, तो डिग्री सेल्सियस में ताप को मापा जाता है। तो ये इसका ग नंबर क्वेश्चन हुआ। फिर इसके बाद तीसरे का, बिना किसी माध्यम द्वारा उष्मा के स्थानांतरण के प्रक्रम को रिक्त स्थान कहते हैं। तो बिना माध्यम के उष्मा का स्थानांतरण होता है तो उसे विकिरण कहा जाता है। तो इसमें नोट करेंगे विकिरण। फिर आगे छह नंबर है, स्टील की एक ठंडी चम्मच गर्म दूध के प्याले में रखी गई है, यह अपने दूसरे सिरे तक उष्मा का स्थानांतरण किस प्रक्रम द्वारा करती है? तो यह चालन द्वारा करती है। तो इस रिक्त स्थान में आपने क्या लिखना है, चालन, क्योंकि चालन द्वारा ही उष्मा का एक सिरे से दूसरे सिरे तक स्थानांतरण होता है। इसके बाद में अगला है रिक्त स्थान, हल्के रंग के वस्त्रों की अपेक्षा रिक्त स्थान रंग के वस्त्र उष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं। तो कौन से, यहाँ नोट किया मैंने, गहरे रंग के वस्त्र हैं, ये उष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं, इसलिए इन्हें सर्दियों में पहनना उपयोगी है, लेकिन गर्मियों में इन्हें नहीं पहनना चाहिए, जिससे ये क्या उष्मा का अधिक अवशोषण करेंगे और अपने को गर्मी का अनुभव होता है। तो ये आपका जो रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन था थर्ड नंबर, ये कंप्लीट हुआ। इसके बाद में जो आपके आगे वाले क्वेश्चन नंबर चार है, तो क्वेश्चन नंबर चार में क्या कॉलम ए व बी का मिलान करना है।
कॉलम ए में दिए गए कथनों का कॉलम बी के शब्दों से मिलान कीजिए। तो यहाँ थल समीर के बहने का समय, इसे चार नंबर से अपने मिलान करना है। रात, तो रात्रि के समय थल समीर है वो बहती है। फिर है समुद्र समीर के बहने का समय, तो समुद्र समीर कब? दिन के समय तटीय इलाकों में बहती है, जिससे यह वहाँ ठंडी हवा प्रवाहित होती है। तो इसे किससे मिलाना है? तीन नंबर से मिलान करना है इसका। फिर गै नंबर है गहरे रंग के कपड़े पसंद करने का समय। गहरे रंग के कपड़े अपने कब पसंद करते हैं? सर्दियों में। तो इसे किससे मिलाना है? सेकंड नंबर से। सर्दियों में गहरे रंग के कपड़े पसंद किए जाते हैं। फिर है हल्के रंग के कपड़े पसंद करने का समय, तो हल्के रंग के कपड़े अपने कब पसंद करते हैं? गर्मियों के समय। तो ये आपका कॉलम ए और बी का मिलान करने वाला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच है, सर्दियों में एक मोटा वस्त्र पहनने की तुलना में उसी मोटाई का कई परतों का बना वस्त्र अधिक उष्णता क्यों प्रदान करता है, व्याख्या कीजिए। तो ये पाँच नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर आप नोट करेंगे। अधिक परतों का बना वस्त्र अधिक उष्णता इसलिए प्रदान करता है क्योंकि इसमें वायु की परत बनी रहती है जो उष्मा प्रदान करती है। तो इसका क्या नोट करेंगे? अधिक परतों का बना वस्त्र अधिक उष्णता इसलिए प्रदान करता है क्योंकि इसमें वायु की परत बनी रहती है जो अपने को क्या उष्मा प्रदान करती है। तो ये क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर है। फिर आगे आपका क्वेश्चन नंबर छः अपने नोटबुक बुक में किया था, जिसमें क्या डायग्राम बताया गया था और अपने उसमें चालन, स्वयं और विकिरण को बताना था। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर सात है, गर्म जलवायु के स्थानों पर यह परामर्श दिया जाता है कि घरों की बाहरी दीवारों पर श्वेत पेंट करना चाहिए। तो व्याख्या कीजिए क्यों करनी चाहिए श्वेत पेंट, इसका आंसर लिखेंगे। गर्म जलवायु वाले स्थानों पर बाहरी दीवारों पर श्वेत पेंट करने की सलाह है इसलिए दी जाती है क्योंकि श्वेत पेंट करने पर उष्मा का अवशोषण नहीं होगा, जिससे कि दीवारें ठंडी रहेंगी। तो उष्मा का अवशोषण नहीं होता है, इसमें क्या उष्मा को वापस भेज दिया जाता है, अब तो अपवर्तित कर दिया जाता है, इस कारण दीवारों पर श्वेत पेंट करनी चाहिए। तो ये आपके क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गए, जिसमें क्या आपने प्रयोगशाला तापमापी और डॉक्टरी तापमापी में अंतर पढ़ा, फिर उष्मा का चालक और उष्मारोधी पदार्थों को फिर आगे क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर, फिर सात का, और अपने उससे पहले मिलान करने वाले और जो ऑप्शन वाले हैं उन्हें बुक में अपने कर चुके हैं। तो इसको आपने अपनी नोटबुक में साफ साफ नोट करना है और इन्हें रिवाइज करना है। नेक्स्ट वीडियो में अपने आगे वाला नेक्स्ट लेसन स्टार्ट करेंगे। Thank you. तो इसमें अपने देखेंगे सबसे पहले तो विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण। तो यहाँ पर विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है और इसके बाद में है चालन। तो इस बर्तन में ऊष्मा किस रूप से प्रवेश कर रही है? चालन द्वारा, क्योंकि जब जल नीचे ये रखी पत्ती गर्म होती है तो उसके बाद में बर्तन में भी क्या चालन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो जाता है। फिर है संवहन। संवहन द्वारा क्या गर्म होता है? जल। जल किस द्वारा? संवहन द्वारा गर्म होता है। तो इस चित्र में इस तरह से आपने चालन, विकिरण और संवहन को नोट करना है। इसके बाद में आगे वाले क्वेश्चन है जो ऑप्शन वाले हैं उसे अपने पढ़ते हैं। तो इसमें आठ नंबर क्वेश्चन है, तीस डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल को पचास डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल के साथ मिलाया गया तो मिश्रण का ताप होगा। तीस तीस डिग्री सेल्सियस का जल था और उसमें क्या पचास डिग्री सेल्सियस का एक लीटर जल के साथ मिला दिया गया तो मिश्रण का ताप कितना होगा? तीस डिग्री सेल्सियस से पचास डिग्री सेल्सियस के बीच में होगा, क्योंकि इसमें क्या योग नहीं होता, इसमें तो अधिकतम ताप है वही देखा जाता है। तो यहाँ पचास डिग्री सेल्सियस है तो इसका मतलब पचास डिग्री सेल्सियस तक होगा। फिर इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, चालीस डिग्री सेल्सियस ताप के लोहे की किसी गोली को कटोरी में भरे चालीस डिग्री सेल्सियस ताप के जल में डुबाया गया, इस प्रक्रिया में क्या होता है? लोहे की एक गोली थी जिसका ताप कितना था? चालीस डिग्री सेल्सियस, और उसे एक कटोरे में भरे चालीस डिग्री सेल्सियस गर्म जल में डुबोया गया, इसमें क्या होता है? लोहे की गोली से जल की ओर स्थानांतरित होगी, न तो लोहे की गोली से जल की ओर और न ही जल से लोहे की गोली की ओर स्थानांतरण होगा ऊष्मा का।
जल से लोहे की गोली की ओर स्थानांतरण होगा, दोनों के ताप में वृद्धि कर देगी। तो इसमें क्या होता है, जो लोहे की गोली है उससे जल की ओर ऊष्मा स्थानांतरित नहीं होगी, लेकिन जो लोहे की गोली है उसमें क्या जल से लोहे की गोली में ऊष्मा का स्थानांतरण होगा। तो इसमें ग नंबर इसका ऑप्शन लिखना है आपने। फिर है, लकड़ी के एक चम्मच को आइसक्रीम के प्याले में डुबाया गया है, इसका दूसरा सिरा, लकड़ी की चम्मच है इसको एक आइसक्रीम के प्याले में डुबाया गया तो इसका दूसरा सिरा ठंडा हो जाएगा, किसके कारण? चालन के कारण ठंडा हो जाएगा। तो इसका क्वेश्चन का आंसर ये है, क्योंकि चालन चालन द्वारा ही इसमें ऊष्मा का संवहन होता है। फिर आगे है, स्टेनलेस इस्पात की कढ़ाई में प्राय कॉपर यानी तांबे की तली लगाई जाती है, इसका कारण क्या होता है? तो एक नंबर दिए, तांबे की तली कढ़ाई को टिकाऊ बना देती है, ऐसी कढ़ाई देखने में सुंदर लगती है। स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबा है वो ऊष्मा का अच्छा चालक है। स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबे को साफ करना अधिक आसान है। तो इसमें गै नंबर होगा, क्योंकि स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबे में ऊष्मा का अधिक चालन होता है। तो ये आपके क्वेश्चन है वो कंप्लीट हुए। अब जो आगे बचते हैं क्वेश्चन उन्हें अपने एक नोटबुक में नोट करके आगे कंप्लीट करेंगे।